प्रमोज जी जुड़ गए हैं स्वागत है आपका कहां से बात कर रहे हैं? आपका सवाल क्या है? मुझे में थायरेट की टॉलम है कब से? मुझे दो सल हो गए है कि यह सथ मेरा सो तर आता है टीजी टीफोर नॉर्मल आता है प्रमोज जी यह रोग का निवारन हो सकता है अगर आप मेरी बात गौर से सुनें आप लिख लें तो बहुत अच्छा है रखिए जो आपके किचन में धनिया का दाना है यह 300 ग्राम लीजे 300 ग्राम धनिये का दाना 300 ग्राम मतलब धनिया और 100 ग्राम आवला सूखावा मिलता है 100 ग्राम मेथी का दाना इन सब को लें जितना मैंने बता है 300 ग्राम धनिया 100 ग्राम आवला 100 ग्राम मेथी और का दाना और 100 ग्राम गौन मौरिंगा सफेद याद रखें और लिख लें कि गौन मौरिंगा सफेद लेना है लाल वाला आता है तो वो नकली होता है तो सफेद ही लेना है गौन मौरिंगा सफेद इनको पॉडर बनाए और एक चमच सुबा वो गोली के साथ या वो गोली के बाद या गोली से पहले जो आप थायराइट की खाते हैं और एक शाम को चम्मच छोटा चाय का चम्मच भरके ऐसा तीन गिराम के करीब चार गिराम के करीब पानी से लिया करें दिन में पांच बार गरम पानी पिया करें तो रिखिए टाइम लगेगा साथ-ाथ महीने लग सकते हैं आपकी गोली हर महीने आपका डॉक्टर कम करता जाएगा उसकी प्रोटेंसी और साथ-ाथ महीने दस महीने लगें लेकिन इस मर्च से निजाध मुमकिन है दिल्ली से नेक्स्ट कॉलर है पुश्पाजी स्वागत है आपका हालो नमस्कार जी जी नमस्कार, पुषपा जी सवाल करिए जी जी आदावर्स, बताईए क्या बात है, क्या सवाल है बताईए कौन सा बच्चा जी बताईए नमस्कार मैं जी बताईए, मैं सुन रहा हूँ बताईए आप टीवी के आवाद बंद कर दीजे और मेरी बात सुनिये, मैं सिलमान आप से बात कर रहा हूँ सवाल बताईए अफने घाद मात बताऊ बताईए दूससे गे हों से आलरजी अशर दूस से अलरजी है गे हों गे हों दूस से और गे हों से आलरजा इरेए, क्या होताई वो बंद बताई ये डॉक्टर ने बोले है कि ये वो खाता आता हो गया हूँ स्टोर्टी लगती है ठीक है ये अलर्जी के लिए आप उस बच्चे को माजून आर केर माजून आर केर सुबह आधा चम्मच शाम को आधा चम्मच गरम पानी से दिया करें और पांच बार गरम पानी रोजाना पिलाएं तो देखिए पांच-छे महीने में फाइदा होना चाहिए इतना सबर आप कर सकते हैं तो माजून आर केर बच्चे को देना शुरू कर सकते हैं अगले कॉलर चंडिगर से है केल शर्मा जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार बोलिए मरम ऐसे है के मेरे को एसलेटी की प्रावलम है कितने साल उसे करीब तीस साल से तीस साल से आपके उम्र क्या है और कवज भी रहती है उम्र क्या है आपकी ओमर फिप्टी नाइन येर देखी ए प्रोग्राम ऐसा हुआ के शुरू सही तीस साल पुराने पैटीस साल पुराने रोगी फोन कर रहे हैं बड़ा अच्छा है के इनको फाइदा हो जाए लेकिन जो भी मैं बताता हूँ वो लिखना बहुत जरूरी है जिसने लिख लिए उसका फाइदा ममकिन है देखिए ऐसे रोगों के लिए बड़ा च्छा नुसका युनानी में है सौफ, धनिया, आवला, और मेती मेती का दाना, सौफ का दाना, धनिये का दाना और आवला सुका मिलता है इन सब को लें, दो दो सो गिराम और डेर सो गिराम आपको लेना है जैतून का नमक जैतून का नमक ऐसा रसाइन है जिसे जैतून का रसाइन भी कहते है या इंगलिश में एस्टेक जैतून भी कहते है इसको 1500 ग्राम इसमें मिला कर घर में पॉडर बनाएं और एक चम्मच सुबा शाम गरम पानी से लें और पांच बार दिन में गरम पानी पीएं तो आपकी ये 30 साल पुरानी बीमारी भी ठीक होना मुम्किन है जी पंजाब से अगली कॉलर है संदीब कुमार जी स्वागत है आपका जी संदीब जी बोलिये सवान करिये सर हमारे न पेट में बहुत ज़्यादा हाड हाड रहता है जी बैक और पेट तो जह आप भी बनता है गैस भी रहती है उसकी प्रोडम पूछी एच क्या है आपकी संदीब जी जित्ती उमर आपकी है अभी इत्ते पुराने पेशेंट का फोना आया था उनको इत्ते दिन से रोक था आप तो अभी शुरू हुए हैं और पांच गिलास गरम पानी पिया करें ठीक है और अपने खाने में धनिया खूब डलवाय करें धनिया और धनिया और ये लहसन और अद्रक अपनी ममी से या जो भी घर में जिम्मेदार हैं उसे कहिए इतना लहसन इतना धनिया इतनी अद्रक डाला करें इससे भी आप ठीक हो सकते बगएर किसी दवा के और अगर फिर भी कोई इस प्रोग्राम की शुरुआ से खूब बता रहा हूं ये अच्छा नस्खा है सौफ का दाना धनिया का दाना और मेती का दाना और आमला सुका हुआ दो दो सो गिराम खरीदें और एक रसायन आता है जैतून का रसायन जिसे नमक जैतून भी कहते हैं जो देखने में नमक जैसा लेकिन स्वाद में नमकीन नहीं होता ये जेट सो गिराम खरीद कर इसमें मिला कर घर में पॉडर बनाएं एक चम्मा सुबा शाम आप पानी से लिया करें खाने से पहले और बाद में दोनों तरह से ले सकते हैं आपको फाइदा मुमकीन है चंडिगर से अगले कॉलर से इन से बाद कर सकते हैं मेरी करवाना मेरी हैजबन का ना पेट बहुत बढ़ा है मतलब बढ़ गया उनका ना पहले तो था नहीं अब बहुत ज्यादा मोटे हो गए पेट से जी जी तो उनके पेट में दरद रहती है एज क्या है उनकी 65 65 65 65 दिखिए एक तो मेरी तरफ से उन से कहिए कि तुड़ भोजन जितना करते हैं अगर वो चार रोटी खाते हैं तो दो रोटी खाने लगें कुछ दिन के लिए दो रोटी ठीक है और एक नस्खा बना लीज़े ये बहुत कामियाब नस्खा है दुनिया का कामियाब नस्खा कर लाता है ये आपके घर तक पहुंच गया तो आपको फाइदा देगा लिख लें धनिया का दाना 200 ग्राम सौफ 200 ग्राम आमला सूखावा मिलता है 200 ग्राम और मेती का दाना 200 ग्राम इन सब को लें और एक काता है जैतून का नमक नमक जैतून या जैतून का नमक या टेक क्या जाता है इसको तीन जबानों में अक्सर लोग जानते हैं जैतुन का रसायन या नमक जैतुन नमक जैसा होता है देखने में नमकी नहीं होता इसको डेड़ सो गिराम इसमें मिलाकर पौडर बनाएं और एक एक चम्मच पती देव को खिलाएं आप देखेंगे सीर का रोगी, लीवर का रोगी या खिड्नी की परिशानी वाले रोगी, इन्फेक्शन के रोगी इसे इस्तमाल कर सकते हैं. जी, MP से अगले कॉलर है, MS चोहान जी, स्वागत है आपका. हान जी, बोलिये. आदाब चोहान साब, बता ये क्या सवाल है? नमस्ते अलीच, हमारी पत्नी तुनिता चोहान चोहान साल की है, इनको पैरों में दर्द वबर से हो रहा है, वीच वीच में होमें पैची दवा लीट तो ठीक हो गया थोड़ा बहुत, एक मां से दर्द बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, उतनों में सुजन भी आ जाती है, उम में आप ठीक हो जाता है, दाटाट मां से पेट भी दर्द कर रहा है जर। ठीक है, दिखिए चोहान साब आपने जल्दी फोन किया, वरना तो दस-बीस साल लोग इस तकलीफ को उठा कर फिर हम से जुड़ते हैं, आप बहुत एक्टिव हैं, जो बहुत जल्दी फोन कर लि ये चार कैफियात कमर में नर्व दबने से होती हैं, आपके घर में यकीनन ये टॉयलेट होगा, वेस्टन टॉयलेट, नहीं हो तो लगवा लें, सिर्फ ये लगवाने से भी आप ठीक हो सकते हैं, आपकी पतनी, और इसके लिए निसका बहुत आसान है, मिलना जरा सा दिश अलवा बहुत होता है, ब्राउन कलर का होता है, आप इसे सो गिराम भी खरीद पाए, असली अगर, तो अधा अधा गिराम सुबा शाम नाच्ते और काने के बाद दिया करें, बगएर चर्बी के दूस से या पानी से या जूस से, जैसे आपके हालात हैं, उन्हें दिया करे हैं, आप देखेंगे, यह आपकी पत्नी के रोग मुक्त होना मुम्किन है, नेक्स्ट कॉलर यूपी से पांडे जी स्वागत है आपका, जी दौक्र, जी हकीम जी पानाम, जी आदा पांडे साब, जी हकीम साब, मेरे मेरी उमर लगबग 25 साल है, और मेरे आगे के बाल पू नजला, खांसी, बलगम, चींके कुछ आता है आपको? जी हाँ, चींके तो आती है, मौसम बदने भी चींके आती है, और यह नाक से खुड़ा कब निकलता है अच्छा बिटा देखो, जिन को भी नजले की वज़े से बाल उड़ रहे हैं, तो उन्हें अपने नजले का इलाज करना चाहिए, और नजला, खांसी, छींके, बलगम, उन लोगों को होता है, जो जिन में इमिनिटी की कमी होती है, और यह बढ़ता चला जाता है, तो आप को अपनी इमिनिटी का इलाज करना चाहिए, और इस वक्त इमिनिटी की हर शक्स को जरूरते है, जो स्वास्त हैं उनको भी, और आपको अपना खास खया लगना है, क्योंकि इमिनिटी की कम लोग इस वक्त तकलीफ में आ सकते हैं, जो संक्रमन चला है, उसके लिए, आपको इम्मुनिटी पर काम करना चाहिए और बलके अपने घर वालों को भी ये एक खुरा जरू खिलानी चाहिए माजून आर केर सुबा शाम एक चम्मच गरम पाने से काएं बाहर की चीजें और खटी चीजें बिल्कु छोड़ दें और पांच-छे महीने अगर इलाज करें तो आपकी परिशानी ठीक हो सकती है चंडिगर से अगले कॉलर हैं विजेर रानी जी स्वागत है आपका हाँ जी मैडम नमस्कार नमस्कार बोलिए सवाल करें अपना मैडम मेरी एज न सेवन्टी एर्ज है ठीक है और मेरे न घुतनों में दर्द रहता है डॉक्टर्स मेरे को घुतने रीप्लेस कराने के लिए बोलते हैं लेफ्स साइज का घुतना थोड़ा आगे को निकला हुआ है घुतनों में कहते गैप कम हो गया है हाँ देखिए रानी जी बस यही काम मत करना सतर साल आपने खैरियत से गुजारे और अब आप आपरेशन मत कराना मेरा आपको सुझाओ है मैंने कोई शख्स काम्याब नहीं देखा आपरेट होने के बाद एक सुझाओ अगर मेरा मांद ले तो आप दो चार महीने में पहले जैसे भी हो सकते हैं सुझाओ यह है कि एक तो हमारे घर में वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए है तो बहुत अच्छा है नहीं है तो लगवाले और दूसरा देखिए एक तो दवा आती है जिसको कहते हैं कैपसूल टी केर टी मतलब टाइगर टी फॉर टाइगर कैपसूल टी केर सुबा शाम ले के बाद लगी फाइदा तो पांच-दस दिन बाद करती है पांच-दस दिन बाद तक तो मुझे कुछ मत कहना लेकिन एक महीने ली तो आपको इतनी फाइदा होगा कि आप फिर शिकायत ने करेंगे बलके फोन करके हमें सराएंगी हमारे मश्वरे को और यह ले लिए लिए टी केर या फिर गौन सिया आता है काला गौन मैं सब काला गौन ही बताता हूं लेकिन आप आपरेशन के करीब हैं इसलिए मैंने आपको दवा बताई कैपसूल टी केर तो काला गौन भी एक ऐसा गौन है जो देखने में ब्राउन सा होता है लेकिन गौन सिया हम लोग कहते ह जरूरी है नकली बहुत मिल रहा है आजकल तो ये अगर सो दो सो ग्राम भी आपको मिल गया तो आपके रोग निवारन के लिए काफी होना चाहिए इसके खाने का तरीका है आदा ग्राम सुबा नाच्टे के बाद आदा ग्राम शाम को बगहर चेर्बी के दूस से आपकी उमर पूरी तरह ठीक हो सके जी